हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है show that A minus B cross of A plus B is equal to two of A cross B यानी ए माइनस बी हमारा एक vector है और ए प्लस बी हमारा एक vector है और इन दोनों का जो क्रॉस प्रोडक्ट है, वो जो अगर हम ए और बी vector का क्रॉस प्रोडक्ट करें, उसका डबल होगा। कैसे करेंगे? देखिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। वो क्या कह रहा है? लेफ़्ट हैंड साइड हम पहले सोल्व करेंगे। A minus B cross A plus B अब देखिए स्टूडेंट्स पहले इसको हम ए से मल्टीप्लाई करेंगे। A minus B cross A ठीक है, उसके बाद ये प्लस साइन आ जाएगा और ये जो है हमारा ए माइनस बी इसका क्रॉस कर देंगे बी के साथ। अब देखिए ये क्या हो जाएगा? A cross A minus B cross A plus A cross B minus B cross B ठीक है स्टूडेंट्स अब देखिए ए ए क्रॉस ए क्या होता है? ज़ीरो और ये अब देखिए यहाँ पे ए प्लस बी इसको सिंपली लिख लीजिए पहले minus B cross A plus A cross B minus B cross B zero हो गया। इसमें हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लगी? हमें प्रॉपर्टी लिखनी पड़ेगी इसमें कि अगर हमारा कोई एक vector है, उसको हम उसी के vector के साथ क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो वो क्या होता है? ज़ीरो होता है। अब देखिए, अब इसमें वो क्या कह रहा है? ठीक है, अब यहाँ पे क्या आ गया? माइनस बी बाई ई ठीक है, अब एक हमारी प्रॉपर्टी होती है, क्या होती है कि अगर हमारे पास कोई vector है ए क्रॉस बी वो किसके इक्वल हो जाएगा? माइनस बी क्रॉस ए के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो इस माइनस बी क्रॉस ए के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं? ए क्रॉस बी तो ये क्या हो जाएगा? A cross B plus A cross B ठीक है, यहाँ पे हमने प्रॉपर्टी लिख दी। अब A cross B plus A cross B क्या हो जाएगा? Two into A cross B ठीक है, और ये किसके इक्वल आ गया? आर एच एस के। और यही हमें क्या करना था? प्रूव करना था हेंस शोन। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को करना था। बहुत ही सिंपल इजी क्वेश्चन था।